गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। तो ये हमारे इकोनॉमिक्स का चैप्टर के लास्ट वीडियो है, तो अभी हम पढ़ेंगे। In contrast to the small farmers, the medium and large farmers have their own savings from farming. छोटू, छोटे किसानों की बजाय तुलना में जो मीडियम और लार्ज फार्मर्स होते हैं वो अपनी सेविंग्स, जो बचत होती है, वो फार्मिंग से ही कंप्लीट कर लेते हैं। They are thus able to arrange for the capital needed. इस प्रकार जो उनको कैपिटल पैसे की जरूरत होती है वो उसको अरेंज कर लेते हैं। The villagers must be made aware of the non farming production activities. जो विलेजर्स हैं उनको जो नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज है उनके बारे में जागरूक करना चाहिए। एंड देयर बेनिफिट्स, और इनके क्या बेनिफिट्स हैं उनके बारे में बताना चाहिए। They must also be taught the methods of doing such activities. उनको इनके मेथड्स किस प्रकार नॉन फार्मिंग जो एक्टिविटीज की जाती हैं वो बतानी चाहिए। The villagers who have the impression, जो ये महसूस करते हैं, इंप्रेस होते हैं, that they can earn only by farming, जो केवल फार्मिंग से ही अपनी आमदन कमाते हैं, must be given proper guidance, उनको सही जानकारी जो प्रॉपर गाइडेंस हो वो देनी चाहिए। And help to do such activities, और जो नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज हैं उनको करने में हेल्प करनी चाहिए, उस एक्टिविटीज को करने में उनकी हेल्प करनी चाहिए। No doubt modern farming requires more inputs than traditional farming. इसमें कोई डाउट नहीं है, नहीं है। जो मॉडर्न फार्मिंग है उनमें ज्यादा इनपुट्स की जरूरत पड़ती है जो ट्रेडिशनल फार्मिंग उनकी तुलना में। These are chemical fertilizer, pesticides, pump sets, farm machinery, electricity, diesel, H Y V seeds, water supply, ये सभी इनपुट्स हैं। Most of these input like fertilizer, इनमें से जैसे fertilizer, tools and implements are manufactured in industries. ये मैं जो इम्प्लीमेंट्स हैं वह इंडस्ट्री में तैयार किए जाते हैं। H Y V seeds are developed in agriculture research laboratories. जो एग्रीकल्चर रिसर्च लेबोरेटरीज हैं उनमें इनको डेवलप किया जाता है। Machine industry provides various kinds of implements. जो मशीन इंडस्ट्री जो वो भिन्न भिन्न प्रकार के इम्प्लीमेंट्स वो प्रोवाइड करवाती है। Irrigation pumps and farming machinery to improve productivity, जो प्रोडक्टिविटी उसको इम्प्रूव कर रहे कर रही हैं। Chemical and soil Engineering based industry provide fertilizer and pesticides जो केमिकल और सॉइल इंजीनियरिंग बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं, वो फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड्स को प्रोवाइड कर रहे हैं टू बूस्ट एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर को और इंक्रीज करने के के लिए। Water supply is done by canals and tanks जो वाटर सप्लाई है, वो कैनल्स और टैंक्स के द्वारा की जा रही है। Electricity is supplied by power house जो इलेक्ट्रिसिटी है, वो पावर हाउस के द्वारा दी जा रही है। तो इस प्रकार ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है इकोनॉमिक्स का। तो जो इसके क्वेश्चन आंसर हैं, वो आपको सेंड कर दिए जाएँगे। Thanks and have a nice day.